हे गाइस, देखो पहले तो मैं आपको बता दूँ कि US में मतलब जैसे बाज़ार ओपन होता है ना तो एक प्री ओपनिंग आपको बताया जाता है वहाँ पर। तो अभी यहाँ पर देख सकते हो बाज़ार जो है किस कदर यहाँ पर गिरते हुए आपको नज़र आ रहा है। 600 पॉइंट से ज़्यादा गिरा, 1.97 मतलब 2%। भाई अगर निफ्टी 2% गिर जाए तो सोचो कितनी बड़ी गिरावट देखने को मिल जाएगी, है कि नहीं है। और ये तो मतलब हालांकि देखो लो कुछ और था, 700 पॉइंट इसका लो था, नीचे अगर देखेगा तो थोड़ा बहुत रिकवर किया, मतलब इतना खतरनाक गिरावट देखने को मिला, मतलब बाजार जैसे ही ओपन हुआ। अब भाई ये ऐसा क्यों हो रहा है, इसके पीछे रीज़न भी तो होगा ना। हो रहा है रेट, इंटरेस्ट रेट की वजह से। देखो इन्होंने यहाँ पर जून में तो 75 पैसे बेसिस पॉइंट बढ़ा दिया था, जुलाई में भी इन्होंने बोला था 75 बेसिस पॉइंट हम बढ़ाएंगे, या 1% आप मान सकते हो ऊपर नीचे रहेगा। इन्होंने पहले ही बोल रखा है ये, हालांकि सबको पता है। और अब टाइम आ चुका है आज, है कि नहीं भाई, आप जुलाई में आ चुके हैं यहाँ पर तो, और ऊपर से आप देखोगे तो आधा महीने चला गया, मतलब हाफ मंथ जो है वो चला गया, हाफ मंथ। तो अभी इनको जो है बहुत जल्दी अनाउंस करना पड़ेगा कि भाई कितना जो है ये अपने इंटरेस्ट रेट बढ़ाएंगे यहाँ पर, कितना हो सकता है 75 बेसिस पॉइंट या हो सकता है 1%। अब इसके कारण से फेड के, ये जो फेड होता है ना, फेड का मतलब जैसे कि भारत का आरबीआई, तो ये लोग क्या करते हैं कि पहले मीटिंग करना स्टार्ट कर लेते हैं भाई, पहले मीटिंग करना स्टार्ट कर लेते हैं। तो ये ये उसमें वो मीटिंग वीटिंग चल रही है, तो बैठक होती है, तो वहाँ सब लोग बातचीत करते हैं कितना बड़ा है जगह, कहाँ क्या, ये सब वो सब, तो सारी चीज़ वहाँ पर देखा जा रहा है। और इसी खबर के कारण जो है बाज़ार में ये आपको वीकनेस देखने को मिल रहा है। ये इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं जो कि आने वाले दिनों में। पहले अब देख सकते हैं, पहले तो जिस तरीके से ये, ये बढ़ा रहे हैं ना इंटरेस्ट रेट, ये सबको इफेक्ट कर रहा है भाई, सबको, चाइना से लेकर यूएस तक, मतलब सबको प्रॉब्लम हो रहा है। यहाँ पर रशिया की तो बात ही मत कीजिए भाई, रशिया में जिस तरीके से प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है ना, सेंक्शन भी लगाया गया इतना ज़्यादा, मतलब रशिया में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर। हालांकि मैं आपको बोलूँगा इंडिया किसी न किसी तरीके से कंट्रोल में है, और फिर भी मैं आपको बोलूँगा कि कुछ ना कुछ यूएस का इम्पैक्ट पड़ता हुआ नज़र आ जाएगा हम लोगों को। ये भी मैंने यहाँ पर आपको दिखाया था, ठीक है। अभी देख सकते हैं ये ऊपर जा रहा था, है कि नहीं, अभी ऊपर जा रहा था, अभी देखिए एकदम अपना जो है इसने मुंह मोड़ लिया है। अब ये हो सकता है कि एक नया लो बना देगा। तो ये तो अभी देखो मैं आपको बोलूँगा मार्केट ओपन हो रहा है, रात भर में देखते हैं क्या होता, सुबह में आपको रिजल्ट पता चलेगा कि आखिर हुआ क्या भाई, मतलब बाजार कितना ऊपर गया, कितना नीचे गया, कितना क्रैश देखने को मिला, ये आपको सुबह होते होते पता चलेगा। रात भर में कुछ भी हो सकता है, दो घंटे में बाजी पलट सकती है, दो घंटे में बाजी और नीचे भी जा सकती है यहाँ पर। भाई ये मुद्दे की बात कर लेते हैं यहाँ पर। देखो अशोक लेलैंड, स्टार्ट करते हैं अशोक लेलैंड से। अशोक लेलैंड आपको पता होगा काफ़ी अच्छा जो है हैवी व्हीकल्स बनाने में जाना जाता है, मतलब इंटरनेशनल मार्केट में भी इसका थोड़ा बहुत मार्केट शेयर है। अब लंबे समय में तो इसने काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल के दिया ही है ऑलरेडी, काफ़ी अच्छा, मतलब ये दो रुपये से चलना स्टार्ट हुआ था। लेकिन पिछले पाँच सालों का डेटा देखोगे तो पिछले पाँच सालों में कुछ खास परफॉर्म करके नहीं, परफॉर्म नहीं कर पा रहा है। और ऊपर से बाज़ार गिरा था, गिरने के बाद इसने थोड़ी बहुत रिकवरी भी दिखाई है। लेकिन आज के डेट में जो खबर आई है यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, इसका टारगेट बताया जा रहा है, एच डी एफ सी ने बताया कि भाई इसका जो टारगेट है एक सौ दो रुपये, मतलब यहाँ पर एक सौ दो रुपये का अगर टारगेट रखा जाता है तो भाई ये डेढ़ सौ रुपये का स्टॉक गिरेगा तो पक्का तीस पैंतीस परसेंट या चालीस परसेंट तक लोगों को नुकसान होता हुआ नज़र आ सकता है यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से। तो मुझे लगता है कि जिस तरीके से एच डी एफ सी ने बोला है तो भाई एक तरीके से मैं आपको बोलूँगा कि मतलब हमें सावधान रहना चाहिए।
हम एच डी एफ सी को भी अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, मार्केट को भी अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, क्योंकि एच डी एफ सी कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं है, ठीक है। तो इस वजह से ये, ये एच डी एफ सी का मानना है कि ये स्टॉक में इतनी बड़ी गिरावट देखने को मिल सकती है। और ये भी इनका जो टारगेट है ना, ये अचीव होने में इनको एक साल लगेगा। एच डी एफ सी के हिसाब से टारगेट अचीव होने में एक साल लगेगा, मतलब एक साल तक ये स्टॉक जो है मतलब up and down, up and down या तो लेफ्ट राइट करता रहेगा, मतलब साइड वेज चलता रहेगा जैसे सारे स्टॉक चल रहे हैं। और हालांकि यहाँ पर देखिएगा पिछले एक साल में तो ये स्टॉक धीरे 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 दस परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दिया, और पिछले एक साल में सारे स्टॉक मतलब थर्टी, फोर्टी या फोर्टी फाइव या फिफ्टी परसेंट तक लो ही बना रखे हैं वो लोग। ऊपर से दूसरा पावर का स्टॉक यहाँ देख सकते हो जे एस डब्ल्यू एनर्जी। तो ये स्टॉक ने भी पहले तो काफ़ी अच्छा मैं आपको बोलूँगा परफॉर्म कर रखा है, और परफॉर्म करने के बाद मैं आपको बताऊंगा जब ये लगभग चार सौ रुपये में था तो बहुत सारे बड़े-बड़े एनालिस्ट ने ऑलरेडी बोल दिया था कि ये स्टॉक मतलब काफ़ी नीचे जाएगा। बड़े-बड़े जो एनालिस्ट है वो बहुत पहले बोल चुके थे और इसके ऊपर मैंने पहले भी वीडियो बना रखा है। और आज फिर यहाँ पर देखोगे तो एच डी एफ सी ने कुछ बोला, एच डी एफ सी ने बोला कि भाई ये जो स्टॉक है वन सिक्सटी रुपीज़ के बाजू में आएगा, इसको बेचो। कौन बोल रहा है? तो एच डी एफ सी बोल रहा है, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, याद रखिए एच डी एफ सी का मानना है। और सात घंटे पहले ये खबर आई है, सात घंटे पहले, मतलब आज के डेट में मार्केट खुलने के बाद ये खबर आया है यहाँ पर। और ये स्टॉक वैसे भी देखेगा तो अपने ऑल टाइम हाई पे है और थोड़ा बहुत गिरने का कोशिश कर रहा है। लंबे समय में स्टॉक्स ने कभी प्रॉफिट नहीं दिया। हाँ, पावर सेक्टर जैसे दौड़ना स्टार्ट किया तो ये भी मैं आपको बोलूँगा उसी में भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट निकाल के दे दिया। उसके बाद Tata Metaliks की बात करते हैं तो भैया आज के रेट में ये स्टॉक्स में दस परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है, दस बारह परसेंट यहाँ पर देख सकते हो, गजब बारह परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। लेकिन पिछले छः महीने में स्टॉक बहुत बुरा पिटा है, पिछले एक साल में देखते हैं तो भी और ज़्यादा बुरा पिटा है। और ये कितना हो चुका है, लगभग फोर्टी फाइव परसेंट गिर चुका है, फोर्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा। और देख सकते हो लंबे समय में इसने भी काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल के दे रखा है। दो चीज़ें बताने की कोशिश करूँगा मैं। Tata Metaliks का जो रिजल्ट आया है ना वो बिल्कुल अच्छा नहीं है, बिल्कुल अच्छा नहीं है। यहाँ देख सकते हो क्वार्टर रिजल्ट आपको बताया जाएगा। और यहाँ पर जो प्रॉफिट आया है नेट प्रॉफिट वो केवल वन करोड़ का ही है। मतलब अगर यहाँ पर आप ईयर ऑन ईयर देख लो, क्वार्टर ऑन क्वार्टर देख लो, तो दोनों में से कोई भी सही नहीं है। यहाँ पर देख सकते हो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बिल्कुल सही नहीं रहेगा। आप year in year on year भी अगर आप चेक कर लो तो वो भी सही नहीं है। तो मतलब वन करोड़ का प्रॉफिट भाई जहाँ पर पहले देखोगे तो seventy four crore, ninety, ninety four crore, thirty five crore और यहाँ पर वन करोड़, तो बहुत कम है। हालांकि कोई खबर के कारण या किसी भी खबर के कारण स्टॉक में तेज़ी आई है, लेकिन मुझे लगता है कि कंपनी ने कुछ ज़्यादा खर्चे कर दिए हैं और इनका मार्जिन भी बहुत घट के आया है, तीन परसेंट के बाजू में आया है। मतलब इनका मार्जिन पहले मतलब ट्वेंटी परसेंट था, ट्वेंटी थ्री परसेंट था और आज के डेट में इनका मार्जिन तीन परसेंट है, मतलब बहुत बुरी तरीके से। लेकिन फिर भी मैं आपको बोलूँगा स्टॉक में तेज़ी आया है तो ये तेज़ी देख के मैं आपको बोलूँगा आप ज़्यादा जंप मत मारिएगा ये स्टॉक में, हमारे लिए एक मौका ज़रूर हो सकता है। देखो मैं आपको बोला हूँ इसका आज के रेट में वन करोड़ का प्रॉफिट आया है, लेकिन मैं आपको बता दूँ कि आ, आने वाले दो क्वार्टर में ये कंपनी वापस पटरी पे आ जाएगी। दो क्वार्टर में, आने वाले दो क्वार्टर में आप कंपनी पटरी पे आ जाएगी और फिर देखिएगा किस कदर ये स्टॉक आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल के देगा। पचास परसेंट गिरा हुआ है तो आने वाले दिनों में ये स्टॉक सौ परसेंट भागेगा, याद रखिएगा। पचास परसेंट गिरा हुआ है तो आने वाले दिनों में ये स्टॉक सौ परसेंट भागेगा एक या दो क्वार्टर रिजल्ट में। मैं क्वार्टर वन और टू नहीं बोल रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ आने वाले एक दो क्वार्टर में, समझ रहे हो ना, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आएगा और स्टॉक भी एक अपने हाई लेवल पे होगा। तो तैयारी पहले से कर लेना ज़्यादा अच्छा रहेगा।
निफ्टी में भी बहुत सारे ऐसे स्टॉक हैं जो मतलब काफ़ी ज़्यादा वीक परफॉर्म कर पा रहे हैं और सही तरीके से चल भी नहीं रहे हैं। यहाँ पर देख सकते हो बड़े बड़े अच्छे अच्छे स्टॉक भी मतलब यहाँ पर देखोगे तो मतलब फोर्टी परसेंट टूट के गिरे हुए हैं। तो मैं आपको बोलूँगा ये ख़राब समय है, आज नहीं तो कल ये सारे स्टॉक भागते हुए नजर आएंगे और मुझे लगता है कि तीन महीने के अंदर सब कुछ ठीक हो जाएगा। यहाँ पर देखो S B I, S B I bank हो या कार्ड हो, ये दोनों स्टॉक से दूर रहिएगा, ज़्यादा अच्छा रहेगा, ज़्यादा फ़ायदे में रहोगे। इनका मार्केट कैप काफ़ी बड़ा है और ये, ये मतलब इंडिया के कोने कोने में है, मतलब कोने कोने के अंदर भी है, मतलब कोने के कोने के कोने में भी है ये लोग, बोलते हैं ना। और लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं कि ये कंपनी काफ़ी ज़्यादा जितना स्केल अप होना था हो चुका है, आपको ज़्यादा मतलब ग्रो नहीं करने वाली है, याद रखो, ठीक है। इंडिया को पूरी तरीके से कैप्चर कर लिया, पूरी तरीके से एसबीआई ने कैप्चर कर रखा है। इंटरनेशनल मार्केट की बात तो अलग है, तो मैं आपको बोलूँगा एसबीआई बैंक कोई छोटी मोटी बैंक नहीं है। तो अब इनके पास कोई बहुत बड़ा मतलब मैं आपको बोलूँगा कि मौका नहीं है ग्रो होने का, तो या तो बैंक हो या तो कार्ड हो, दोनों से दूर रहिए। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं।